हेलो, मेरा नाम आलोक कुमार है। I am chemistry teacher at Competishun. मेरे साथ अवेलेबल हैं Subhankar Banerjee. चलिए बाकी उन्होंने प्रिपरेशन कैसी की, कैसा क्या हुआ। तो शुभांकर, सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि आपने अपनी ये प्रिपरेशन JEE के लिए, JEE मेन, JEE Advance के लिए किस तरीके से की, कैसे स्ट्रेटजी बनाई और किस तरीके से आपने फाइनली रैंक की अटेन करने के बाद अब तुम्हारा प्लान क्या है, कहाँ कौन से कॉलेज में कौन सी ब्रांच आप लेने वाले हैं। Subhankar.
Thank you sir. First of all मैं पहले मैं थोड़ा अपने आप को इंट्रोड्यूस कर देता हूँ। मैं हूँ Subhankar Banerjee from Kolkata, West Bengal and मैंने JEE मेंस में 652 रैंक और JEE Advanced 2022 में सेवन सेवेंटी रैंक ऑब्टेन किया है। और uh, इसके अलावा मैंने भी के वी पी वाई क्लियर किया था 2020 में एस ए वाला 187 रैंक से, और वेस्ट बंगाल जॉइंट जो वेस्ट बंगाल में होता है उसमें टेंथ रैंक थी मेरी। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं तो सर को ही thank करना चाहूँगा uh, और पूरे टीम Competishun को thank करना चाहूँगा, क्योंकि मैंने दो साल अपने प्रिपरेशन जो थी आईआईटी की वो मैंने Competishun से ही की पूरी पूरी तरीके से। पहले मैंने इलेवेंथ क्लास की प्रखर जो बैच जो है वो ज्वाइन किया था और ट्वेल्थ क्लास में प्र, प्र, ट्वेल्थ इलेवेंथ में I am sorry प्रथम बैच में और फिर ट्वेल्थ में प्रखर बैच में प्रिपरेशन की थी अपनी दो साल की पूरी। प्रिपरेशन में पहले तो आता है वीडियो लेक्चर्स जो कि बहुत इंपॉर्टेंट थे। शेड्यूल वीडियो लेक्चर्स आते रहते थे और आ, मैं अपने हिसाब से नोट्स बना करके बिल्कुल टाइम टू टाइम क्लासेस करता रहता था। ये दो साल चलता रहा, काफ़ी अप्स एंड डाउन्स आएंगी लेकिन ये तो करना ही है, बेयर मिनिमम है ही ये तो। और इसके साथ एसेंशियल शीट जो थी अपनी एक्सरसाइज वन एक्सरसाइज टू एकदम ग्रेडेड सी थी, आ, तो उसमें मैंने काफ़ी टाइम लगाया, प्रैक्टिस बहुत बढ़िया होती थी और उसमें लास्ट में पी वाई क्यूज़ भी डले हुए होते हैं तो बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाती थी। उसके अलावा भी अगर थोड़ा एडवांस लेवल का ज़्यादा जाना पड़े तो कुछ चैप्टर्स में टाइम मिल जाता था तो एक्स्ट्रा एज शीट भी मिल जाती थी। इसके अलावा टेस्ट भी होते थे, दो बाई वीकली टेस्ट होते थे, दो वीक में एक बार, तो उससे ही मैंने अपनी प्रिपरेशन अच्छी तरीके से की और मेनली कंसिस्टेंसी से करने से ही दो साल तक अपने लगे होने से प्रिपरेशन अच्छी होती है। तो ऐसे ही मैंने।
हाँ बिल्कुल शुभांकर, जैसे आपने बताया कि भाई आपने प्रथम में थे इलेवेंथ क्लास में, फिर ट्वेल्थ में प्रखर बैच में ऑनलाइन पूरी पढ़ाई की है आपने दो साल, और आपने एक रेस्पेक्टेबल अच्छी रैंक निकाली है JEE मेन में भी, JEE Advanced में भी। पर हर बच्चे का अपना प्रिपरेशन के दौरान कुछ ऐसे मोमेंट्स भी होते हैं जहां वो लो फील करता है, कुछ ऐसे मोमेंट्स होते हैं जहां हाई फील करता है। सब्जेक्ट के प्रति भी अपनी अपनी एक लॉन्गिंग होती है, एक एक अटैचमेंट होता है। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स जैसे तीन सब्जेक्ट हैं, इसमें कोई स्पेसिफिक जिससे तुम्हें डर लगता था, और कई बार ऐसा होता है जिससे डर लगता है और हम उसी में परफॉर्म करते हैं, बेटर परफॉर्म करते हैं, या कोई सब्जेक्ट को लेकर के कोई एप्रीहेंशन था तैयारी करने से पहले और जब तुम्हारे दो साल कंप्लीट हुए उस समय तक?
हाँ, तो ऐसा तो हर स्टूडेंट के साथ भी होता है, मेरा साथ भी हुआ। और स्पेशली मेरा प्रिपरेशन पूरा कोविड टाइम में था, तो मुझे दो तीन बार कोविड भी हो गया, दो दो बार कोविड हो गया, तो पंद्रह पंद्रह दिन के गैप चले गए। और वैसे भी कभी कभी पढ़ने का मन भी नहीं करता था क्योंकि घर में हमेशा बैठा रहना होता था, तो ऐसे ब्रेक्स आ जाते हैं कई बार कि ध्यान हट जाता है, लेकिन वापस आना, फिर पढ़ने लगना, फिर अच्छे से और कुछ मतलब बैक ऑन ट्रैक होना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, हर किसी के साथ होता है। तो ऐसे अप्स एंड डाउन्स तो आते रहेंगे, टेस्ट में कम मार्क्स ऐसा तो मतलब होता ही रहता है। बट जो कम बैक है वो करना है और अच्छे से पढ़ना है, तो वैसे ही मैंने किया।
I think well answered. ये कम बैक आना ये एक ह्यूमन टेंडेंसी है और लो के बाद हाई आता ही है, और वो ह्यूमन नेचर है कि हम कैसे अपनी प्रॉब्लम्स को ओवरकम करके वापस से अच्छा फील करें। एक मैं सवाल और पूछना चाहता हूँ, जैसे आपने कहा कि आपको दो बार कोविड भी हुआ, कोविड के टाइम पे सभी परेशान हुए, सब बच्चे, टीचर्स, पढ़ाई का पैटर्न, सारी चीज़ें। जैसे दो बार कोविड हुआ तो हो सकता है आपका बैकलॉग भी जनरेट हुआ। बैकलॉग में बहुत सारे बच्चे जो अभी हमारे प्रथम, प्रखर, प्रवीण बैच में पढ़ते हैं, उनके भी ये कंसर्न रहते हैं कि सर बैकलॉग कैसे पूरा करें। हालांकि हम उन्हें एडवाइस करते हैं, बट एक बार आपसे आपके व्यू जानना चाहते हैं कि आपने अपने बैकलॉग को कैसे कवर किया और कैसे अपनी प्रिपरेशन को पेस पर वापस लाए।
हाँ, तो इसमें तो कॉमन सा डाउट है, तो मैंने भी यही डाउट पूछा था सर लोगों से। और ऐसे बैकलॉग में तो अगर छोटा मोटा बैकलॉग हो तो साथ के साथ करना जानना है अपने आप को कोर्स, और थोड़ा टाइम निकाल के संडे वगैरह ऑफ डेज निकाल के कैसे भी करके बैकलॉग को क्लियर किया जा सकता है। अगर बहुत बड़ा बैकलॉग हो गया तो अगर अगले बैच में शिफ्ट किया जाए तो वो बढ़िया रहता है, क्योंकि फिर से पूरा सिलेबस करना है, वरना तो कंटिन्यू नहीं कर सकते अगर बहुत बड़ा बैकलॉग हो गया तो अगले बैच में ज्वाइन करना ऐसे रहता है। और पहले भी सर ने एक क्वेश्चन पूछा था कि सब्जेक्ट वाइज कैसा वेटेज देना चाहिए, किसी में इंटरेस्ट आ रहा है, सबका आता है। तो मेरा भी आया था फिज़िक्स और मैथ्स में, केमिस्ट्री काफ़ी नीचे चला गया था, और वही हुआ जो मतलब केमिस्ट्री में ही फाइनली हाईएस्ट मार्क्स आ गए। तो तो ऐसा होता है और सबको इक्वली वेटेज देना है। लास्ट में जाके मैंने भी पढ़ा, इसीलिए आया, तो पढ़ना है तीनों को एकदम इक्वली वेटेज देने के, क्योंकि मार्क्स तो सभी लाएंगे।
ये वैसे जैसे शुभांकर तुमने बताया कि भले ही मैथ्स और फिज़िक्स बहुत मेरे अच्छे लगते थे काफ़ी, या बट केमिस्ट्री में मार्क्स अच्छे आए। केमिस्ट्री की शायद नेचर भी ऐसी है सब्जेक्ट की कि स्कोरिंग अच्छा है और क्विक मार्क्स मिलते हैं, कम टाइम में बच्चे अच्छा स्कोर कर सकते हैं। अच्छा, एक चीज़ जैसे ये मानी जाती है कि आईआईटी की तैयारी में, JEE Advanced की तैयारी में थोड़ा टायरिंग तो है ही, टाइम टेकिंग भी है, तो कई बार बच्चों को ये कि भाई बहुत तरह के कंप्रोमाइज़ करने पड़ते हैं, खेल नहीं पाते, क्रिकेट का शौक़ था, फुटबॉल का शौक़ था, नहीं खेल पाए, फेस्टिवल्स से, मैरिजेस जो रिलेटिव्स की हैं या मान लो कोई फंक्शंस हैं उनसे कंप्रोमाइज़ करने की ऐसी कोई चीज़, तो really you made some compromises या नहीं हो जाता है सर, बस ये है कि चार दिन ना जा कर के एक दिन जाना पड़ेगा, बट मतलब how did you cope up with this that sacrifice किए नहीं किए, कैसे मैनेज किया? क्योंकि आप तो कोलकाता से बिलोंग करते हैं, वहाँ के प्रॉपर हैं, तो सभी रिलेटिव्स भी वहीं आसपास में होंगे, तो प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो फिर ऐसी सिचुएशन को कैसे डील किया आपने?
मैं तो कहूँगा कि दो साल की बात है तो कर लो सेक्रीफाइस, क्योंकि अभी बहुत टाइम है अपने पास करने के लिए, तो दो साल तक थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं। स्पोर्ट्स वगैरह चलता है क्योंकि स्पोर्ट्स मैंने भी थोड़ा बहुत खेला दोस्तों के साथ, लेकिन थोड़ा बहुत फैमिली रिलेटिव्स और ये रेगुलरली तो नहीं चलेगा क्योंकि काफ़ी टाइम वेस्ट हो जा सकता है मतलब पढ़ाई का। तो उस टाइम को अच्छे से यूटिलाइज़ किया तो बेटर रैंक आ सकती है, बेटर ब्रांच मिल सकता है। तो आ, मुझे लगता है कि दो साल के बाद अभी रिज़ल्ट आने के बाद वो वर्थ it लग रहा है बिल्कुल। मैंने भी किया थोड़ा बहुत सेक्रीफाइस और मोटा मोटा रेगुलरली आठ दस घंटे पढ़ने से हो जाता है। अगर कोई मैनेज कर पा रहा है तो उसमें कोई भी बुराई नहीं है, लेकिन आ, मुझे लगता है कि अगर करना पड़े सेक्रीफाइस उससे अच्छी रैंक आ सकती है तो कर देना चाहिए। दो साल के बाद वो वर्थ it ही लग रहा है।
वेल सैड, वेल सैड। अच्छा, एक और चीज़, जैसे भाई जेई की तैयारी करते हैं तो obviously solving question, practising questions, वो एक सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। केवल थ्योरी पढ़ के तो नहीं होता। मैं तो खुद टीचर हूँ, पढ़ाता हूँ, तो बच्चों को एडवाइस करते हैं कि भाई जो भी थ्योरी पढ़ रहे हैं उनका कॉन्सेप्चुअल कॉन्सेप्ट तो आपने सीख लिया, बट उसका एप्लीकेशन तो बड़ा ज़रूरी है। तो उसके लिए आप Competishun के मटेरियल कैसे रेट करते हैं? मतलब आपने डीपीपी शीट और एक्स्ट्रा एज ये पूरे एकदम अच्छे तरीके से सॉल्व की, या फिर कम किया, या और क्या करते जिससे और बेहतर रैंक आ सकती थी?
पहले तो मैंने एसेंशियल शीट की, उसमें टॉपिक वाइज क्वेश्चंस रहते हैं तो वो बहुत बढ़िया रहता है फॉर मतलब जो अभी अभी लेक्चर देखा तो टॉपिक वाइज जो क्वेश्चंस होंगे सर लोग होमवर्क बता भी देंगे क्लास में, तो वो बढ़िया रहता है अगर फॉलो कर रहे हैं अच्छे से। फॉर the first practice, और वो अच्छा प्रैक्टिस हो गया तो एक्सरसाइज टू में थोड़े से अपर लेवल के क्वेश्चंस रहते हैं, ऑब्जेक्टिव वाले और mix type questions, mix mixed concept जो क्वेश्चन होते हैं, तो उसमें अच्छा प्रैक्टिस हो जाता है उसमें ही। फिर पी वाई क्यूज़ लगा देते थे एक्सरसाइज थ्री का जो मटेरियल का था, और उसके भी आगे अगर जाना है एडवांस लेवल का बढ़िया क्वेश्चंस करने हैं तो सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस और काफ़ी हाई लेवल थिंकिंग ऑर्डर जो होता है तो उसका जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस, सारे टाइप के क्वेश्चंस मिल जाएंगे एक्स्ट्रा एज शीट में। तो अगर टाइम मिले तो वो भी करना है। मैंने तो बस एसेंशियल शीट की थी पूरी, ऑलमोस्ट पूरी, मतलब लास्ट के कुछ चैप्टर्स छोड़ भी दिए थे और एक्स्ट्रा एज कुछ एक चैप्टर्स के बस। लेकिन अगर कोई करना चाहता है तो पूरा एक्स्ट्रा एज तक बना सकता है आराम से, और उससे तो बहुत ही बढ़िया रैंक आ सकती है।
रैंक तो आपकी काफ़ी अच्छी है और आपने ये कहा कि भाई एसेंशियल शीट की, एक्स्ट्रा एज नहीं किए, तो अगर बच्चा कोई कर सकता है और यदि उसको स्ट्रेच करके थोड़ा सा अगर और पढ़े और एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा एज भी सॉल्व करे तो I think और बच्चों को फ़ायदा हो सकता है। आ, अच्छा, अभी जैसे आप फाइनली मेरे ख्याल से सेकंड राउंड के रिजल्ट्स भी आ चुके हैं जोसा की काउंसलिंग के, तो आपको कौन सी ब्रांच और कौन से कॉलेज में फाइनली है और क्या आपने वहाँ डिसाइड कर लिया कि फाइनली जा रहे हैं या still you are looking for some other options in the further rounds?
अ, अभी मुझे आईआईटी बीएचयू में कंप्यूटर साइंस का मिला है और फर्दर राउंड्स में शायद यही मिलने वाला है, तो most probably I am going in this.
Okay, great, congratulations to you. एक एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब बच्चा तैयारी करता है तो उसे भी संशय रहते हैं कि भाई मैं कैसे करूँगा, कहाँ पे जाऊँगा, क्या रैंक आएगी मेरी। बट चूँकि आज you have achieved it, you have got the good rank, you are going to the good college with the good branch, तो हमारे जो बच्चे अभी प्रथम बैच में हैं, प्रखर बैच में हैं या इलेवन ट्वेल्थ के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, आ, उनके लिए आप क्या एक एडवाइस देंगे या कौन सी डूज एंड डोंट्स हैं, क्या मिस्टेक हैं, अपने तरीके से आप बताएं, मतलब जो आपको लगता है कि बच्चे ये ना करें, जैसे आपने कोई मिस्टेक की हो वो आप कहें कि ये मिस्टेक ना करें तो ज़्यादा बेहतर होगा।
तो पहली बात तो अगर यहाँ तक पहुँच गए हो तो सही रास्ते पर हो, अभी बस खुद की मेहनत ही आपको सिलेक्शन लाएगी, तो आपने अपने सिलेक्शन अपने हाथ में ही है। पूरी मेहनत डालनी है, हर रोज़ डालनी है और पूरा मेहनत करके प्रिपरेशन करना है। और आ, मैं एक चीज़ करना चाह कहना चाहता हूँ कि हर चैप्टर को पढ़ने के बाद उसका प्रैक्टिस, इजी चैप्टर हो चाहे टफ चैप्टर हो, उसका प्रैक्टिस क्वेश्चंस करने कर लेना चाहिए एसेंशियल शीट का, तो उससे चैप्टर क्या होता है, स्ट्रॉन्ग हो जाता है। तो क्वेश्चन आएगा मीडियम लेवल का भी तो बन जाएगा। तो एकदम प्रैक्टिस नहीं छोड़ना है और लेक्चर्स वगैरह और बैकलॉग जितना कम रहेगा उतना मतलब टेंशन फ्री प्रिपरेशन होगी और बढ़िया रैंक आएगी। जितना भी स्लो मतलब आप रिलैक्स करने लगोगे तो कभी-कभी आता है ना जो टाइम की आप रिलैक्स करने लग जाते हो, बैकलॉग जमता जाता है, लेक्चर्स मिस होते जाते हैं, तो वो बहुत दिक्कत वाली बात है, तो उसमें कैचअप करना मुश्किल हो जाता है। मेरे ख्याल से अगर कंसिस्टेंटली मेहनत करते जाओ तो आराम से आप ऑन ट्रैक रहोगे और बढ़िया रैंक आ सकती है, और थोड़ा प्रैक्टिस में भी ध्यान रखना है।
मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छी एडवाइस शुभांकर ने दी है। आ, मैं एक्सपेक्ट करूँगा कि जो बच्चे अभी प्रथम प्रखर में हैं, प्रिपरेशन कर रहे हैं, they will follow and they will take the advantage of the experience one recently selected students has told us. तो Subhankar, thank you very much for giving us the wonderful interview और वंडरफुल टॉक, और ये काफ़ी बच्चों को हेल्प भी करेगा जो बच्चे अभी प्रिपरेशन कर रहे हैं। Any other thing, the last piece of advice और एनीथिंग और एनी कुछ और आप कहना चाहते हो?
मैं तो बस यही कहना चाहता हूँ कि अगर Competishun में पढ़ रहे हैं आप या फिर यूट्यूब चैनल से भी पढ़ रहे हैं तो आ, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया कंटेंट है, नंबर वन कंटेंट है फॉर JEE Advanced इवन, और एकदम पढ़ाई करते रहें, पूरा मन लगा के पढ़ते रहें, बहुत अच्छी रैंक आने वाली है, बहुत अच्छा कॉलेज मिलने वाला है।
चलिए, with this enthusiastic words we end up this interview. Thank you, thank you very much, thank you Subhankar.